हेलो फ्रेंड्स, यार सीबीएसई ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पे इस साल का करिकुलम अपडेट कर दिया है, यानी कि दो हज़ार बीस इक्कीस सेशन का जो पूरा का पूरा करिकुलम रहता है, जो पूरा का पूरा स्ट्रक्चर रहता है, वो अपनी ऑफिशियल वेबसाइट यानी कि C B S E dot N I C dot in पर अपडेट कर दिया। भाई जो जो मेजर मेजर चेंजेस हैं वो आज मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ for class tenth and class twelfth. So my name is Harsh and let's start. भाई क्या क्या नए चेंजेस, सबसे पहला जो चेंज है जो कि पिछले साल ही हो गया था, उसमें थोड़ा सा इन्होंने अपडेट किया है। पिछले साल क्या चेंज हुआ था कि टेंथ के बच्चों को या तो बेसिक मैथ्स लेनी होगी या स्टैंडर्ड मैथ्स ऑप्ट करनी होगी। अगर बच्चे बेसिक मैथ्स को ऑप्ट करेंगे तो वो सीनियर सेकेंडरी लेवल पे मैथ्स एज अ सब्जेक्ट नहीं ले पाएंगे, और जो स्टैंडर्ड मैथ्स वाले बच्चे होंगे वो चाहे तो ले भी सकते हैं और नहीं भी, उनके ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन इस साल थोड़ा सा एक नया चेंज आया है कि जो बच्चे बेसिक मैथ्स वाले हैं वो सीनियर सेकेंडरी लेवल पे यानी कि इलेवन ट्वेल्थ में मैथ्स तो नहीं ले सकते, लेकिन अप्लाइड मैथ्स जरूर ले सकते हैं। ठीक है भाई, applied maths as a subject जरूर ले सकते हैं। अप्लाइड मैथ्स और मैथ्स में ज़्यादा चेंजेस नहीं होते, थोड़ा सा ही फर्क होता है। ठीक है भाई, तो क्लास टेंथ के बच्चों के लिए ये मेजर चेंज आया। दूसरी बात भाई, दूसरी बात ये निकलती है कि अगर कोई बच्चा मेन सब्जेक्ट में किसी भी रीज़न से फेल हो जाता है या उसके कम मार्क्स आते हैं, तो वो बच्चा क्या कर सकता है, वो बच्चा अपने एडिशनल सब्जेक्ट को अपने मेन सब्जेक्ट से रिप्लेस कर सकता है, फिर अपनी परसेंटेज निकाल सकता है क्लास टेंथ में। सपोज भाई जैसे मेन सब्जेक्ट कौन कौन से होते हैं, मेन सब्जेक्ट होते हैं मैथ्स। टेंथ के बच्चों की बात करूँ तो मेन सब्जेक्ट होते हैं मैथ्स, साइंस और एस एस टी। ठीक है भाई, मैथ्स, साइंस और एस एस टी। अगर किसी बच्चे के मैथ्स में या साइंस में एस एस टी में कम मार्क्स आते हैं तो अपने एडिशनल वाले सब्जेक्ट को मेन सब्जेक्ट से रिप्लेस कर सकता है। सपोज किसी बच्चे के अगर साइंस में अच्छे मार्क्स नहीं आए और संस्कृत में बहुत अच्छे मार्क्स आ गए तो वो संस्कृत को साइंस से रिप्लेस कर सकता है और अपनी परसेंटेज कैलकुलेट कर सकता है फिर उसके अकॉर्डिंगली। ठीक है भाई, तीसरा चेंज क्या है, तीसरा चेंज ये है, this session will have online classes as well. भाई सीबीएसई ने डिसाइड किया है कि इस साल वो ऑनलाइन क्लासेस भी कंडक्ट कराएगी। ठीक है भाई, ऑनलाइन क्लासेस भी होगी, जैसे संडे को हो गई नॉर्मली ऑनलाइन क्लासेस होगी जिसमें आपको थोड़ा थोड़ा बताया जाएगा, क्योंकि लॉकडाउन के चक्कर में अभी कुछ नहीं पता कि नया सेशन कब से स्टार्ट होगा और सिलेबस कंप्लीट कराएं तो भाई ऑफिशियली रहता ही है सीबीएसई के लिए, तो क्या होगा ऑनलाइन क्लासेस भी कंडक्ट होंगी। ठीक है भाई, क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स अगर मैं बात करूं तो ऑप्टिमिस्टिक अप्रोच फॉलो होगी। ऑप्टिमिस्टिक अप्रोच जो होती है उसमें क्या होता है भाई, ऑप्टिमिस्टिक अप्रोच में ये रहता है कि टीचर्स क्या करते हैं, हर एक बच्चे को देखते हैं, हर एक बच्चे की ग्रोथ को नोट करके रखते हैं कि इस बच्चे ने इतना ग्रो किया, इतना ग्रो नहीं किया, और ग्रो नहीं किया तो किस रीजन से नहीं किया, उस बच्चे को एक्स्ट्रा क्लास दो, उसको ऑनलाइन लेक्चर्स दो, तो उसको भी उस लेवल तक लाओ कि बाकी बच्चों के लेवल तक वो आ जाए। उसको बोलते हैं भाई ऑप्टिमिस्टिक अप्रोच। तो फैकल्टीज यानी कि टीचर्स इस साल क्लास ट्वेल्थ के बच्चों के लिए ऑप्टिमिस्टिक अप्रोच फॉलो करेगी और मोस्ट प्रोबेबली ये क्लास टेंथ के बच्चों के लिए भी होगा।
ठीक है भाई। पांच सबसे मेजर इंपॉर्टेंट चेंज है वो ये है कि रिसोर्सेज जो होते हैं, यानी कि सैम्पल पेपर्स हो गए, बुक्स हो गए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो गए, असाइनमेंट्स हो गए, वो सब चीज़ें सीबीएसई इस साल पोर्टल में अपलोड करेगी। हर एक बच्चे को पोर्टल दिया जाएगा। भाई पोर्टल क्या होता है, एक स्टूडेंट पोर्टल होगा जहाँ पे बच्चे लॉग इन कर सकते हैं, सैम्पल पेपर्स ले सकते हैं, टेस्ट दे सकते हैं, रिसोर्सेज डाउनलोड कर सकते हैं। तो भाई ये मेजर मेजर पांच चेंजेस सीबीएसई ने करे हैं क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ के बच्चों के लिए। ठीक है भाई। सो I hope आप लोगों को समझ आ गया है क्या क्या मेजर चेंजेस हुए हैं। और करिकुलम का लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, आप चाहो तो पूरा का पूरा करिकुलम भी पढ़ सकते हो। तब तक के लिए भाई all the very very best. Channel subscribe करना मत भूलिएगा और साथ में लगे बेल आइकन को प्रेस कर देना। Thank you.